तो चलिए दोस्तों लेकर आगया हूं आपके लिए एक और बड़ी जबरदस वीडियो दोस्तों यह जो 2022 है ना इस पे हर किसी की दोस्तों कोई ना कोई डिमांड आ रही है फोन को लेकर कि फोन के बीच में आज कल दोस्तों गेमिंग का जमाना है तो गेमिंग के लिए गेम आप बाइ कर लो तो आप एक दोस्तों बैस्तों चूज कर पाऊगे कि अगर आपने गेमिंग प्रसेसर वाण लेना है जा आपने बीचे में के बीचे नाइटी आप या स्पोर्ट चाहिए उसके लिए और कैमरे के वाइस मैं बताऊं जिसने रिल बगारा बनानी है वीडि चैनल तो चलिए आज की वीडियो बहुत स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करते हमारे फेवरेट फोन से यह है एसूस आरोजी 6 प्रोट 5G फोन यह बनाया गया है गेमिंग के लिए जिसको गेम के बीचे सबसे ज़्यादा पावरफुल परफोमेंस चाहिए उसके लिए व वन का गेमिंग प्रोसेसर इसमें आप गेम बहुत ही जादा फास्ट केल सकते हो अगर आपका फोन थोड़ा सा भी हीट हो गया इसके साथ एक कुलिंग सिस्टम हमें प्रवाइट किया गया है कि कुलिंग सिस्टम लगाओ फोन को ठंडा करो और गेम का मज़ा उठाओ और इसमें प्रवाइट की गया है और साथ में 512GB की इंटर्नल स्टोरी इसमें प्रवाइट की गया है इसप्ले बहुत मस्त मिल जाती है 6.78 इंचिस की 165 वाट की रिफ्रेश्ट के साथ इतनी जादा रिफ्रेश्ट किसी फोन के बिच में नहीं देखने का मिली आज तक इसमे अगर आपने वीडियो के बना नहीं है वैसे इतने जादा इसके बेकार नहीं है बट कैमरा बहुत ही जादे अच्छे है और आप वीडियो दोस्तों 4K में बना सकते हो और 8K स्पोर्ट करता है 8K के बीचे वीडियो देखोगे वैसे अभी आपके बास जो फोन है उस फोन म हमारा दोस्तो 37,000 रुपीस का है और इस फोन का नेम है शाओमी मी 11T Pro 5G ये 5G फोन है और शाओमी का है और शाओमी दोस्तों की अभी बहुत सारे अच्छे च्छे फोन बड़ी बड़ी प्रोर्सेसर के बीच में हमें देखने को मिल रहे है कि गेमी के बीच्छे हमें अच् प्रफॉर्मिस देने लग गया अभी के टाइम के बीच में जो फोन लोच हो रही है तो यह वाला फोन दोस्तों क्वाल कम स्नैप ड्रेगन ट्रिपल लेट के साथ आता है और साथ में 828 वाला यह वेरिंट है तो आपके बहुत ही जगा परफेक्ट वीडियो बनेगी तो 5000 एंपेर की बैटरी प्राइट की गया और साथ में 120 वाट की फास्ट चार्जिंगी स्पोर्ट तो आपको फोन दोस्तों मिंटों के वीशन चार्ज होने वाला है तो इसमें पावरफुल आपको फास्ट चार्जि Realme GT 5G दोस्तों यह एक नया फोन है means कि Realme के फोन अभी बहुत ही मस्क प्रफॉमेंस आ रही है कि दोस्तों Realme के अभी जितनी ज़्यादा इंप्रॉमेंट देखी जाए तो Realme के अभी फोन के वीशे इतनी ज़्यादा इंप्रॉमेंट है कि बंदा expect नहीं कर सकता था कि Realme इ 8K Gaming Processor के साथ और साथ में 120Hz की इसमें रिफ्रेश्टर प्रोइट की गई है डिस्प्ले बगार है तो हमारी बड़ी डिस्प्ले है दोस्तों डिस्प्ले इतनी जादा है बड़ी भी नहीं होनी चाहिए कि हमारे जेम के बीचे बड़ी दोस्तों यह वाला फोन पड़े ना तो यहां पर आपको पंताली सो वेर की बैटरी मिल जाती है 65W की फास्ट चार्जिंग स्पोर्ट है तो 8 Plus 623 वाला यह वेरिंट है तो इसमें गेम गयरा के लिए दोस्तों प्रफोर्मेस आपको अच्छी मिलेगी रियल्मी के फोन में तो यहां पर मैं बात करता है इसके प्राइस की 34,990 रुपीस का यह आपको देखने को मिल जाता है आपको डिस्क्रिक्शन लिंक को राइट कर दूँगा अगर आप इससे भी बैस फोन चाहते हो दोस्तों मैंने आपको स्नैपड्रेगन 8th generation 1 वाले स्मार्टफोन भी बताए है तो वह भी आपके दिए दोस्तों वेट कर रहे है तो चलिए दोस्तों जल से जल दी हमारे next phone के बार में बात करते है और यह है दोस्तों OnePlus 10 Pro OnePlus के phone camera हो गया, battery होगी साथ में gaming के लिए processor होगया gaming के लिए सकसे जदा best phone और camera wise के बीच में iPhone को टक्कर देने वाला यह smartphone है तो यहां पर दोस्तों आपको AMOLED display मिल जाती है 6.7 inches की आपको AMOLED display मिल जाएगी 521 ppi के साथ 120 Hz की refresh rate के साथ 50 megapixel 48 megapixel प्लस 5 megapixel के 8K के बीचे वीडियो स्पोर्ट करने वाले आपको camera's DSLR cameras मिलते हैं और 8K वीडियो दोस्तों इसमें आप बना सकते हो 32 megapixel का आपको front का Sony का camera दोस्तों प्रवाइट किये गया है तो इसमें हमें Qualcomm Snapdragon processor प्रवाइट किये गया है सब कुछ आपको इसमें अच्छा देखने को मिलता है तो बात करते इसका प्राइस कीजिए का प्रोसेसर मिल जाता है इसमें वही प्रोसेसर है और साथ में 8238 वीरिंट है 120Hz की रफ्रेक्टेट के साथ और 5000 एंपर की बैटरी होगी एक चीज़ बहुत जादा अच्छी है कि इसमें आपको stereo speakers मिल जाते हैं जिसकी वाज़े से आपको 7.1 जैसा आएगा यह फोन में दोस्तों camera बहुत ही जादा अच्छा है और साथ में एक music लिया आपको बहुत जादी अच्छी चीज़ आपको मिल जाती है इस फोन में यह आपको 34,999 का 35,000 का मिल जाएगा डिस्रिप्शन रे लिंक आपको प्राइड कर दूँ तो यह हमारा फोन है दोस्तों IQ 009SE यह IQ को फोन है वैसे बीच में की वीचिन जो लोग इंटरस्ट बहुत जादा लेते हैं तो आपने देखा हुआ कि IQ के फोन की वहां पर बहुत सारी यह होती है बहुत सारी एड दी होती है तो इस फोन में भी आपको एक पावरफुल प्रोसाइसर मिल जाता है सेम प्रोसाइसर और साथ में सारा दोस्तों वीडियो देखी होगी अन्बोक्सिंग भी देखी होगी आपको पता हुआ कि इस में प्रोफॉमिस वगरा कैसी आती है बट एक्शली में इसमें एड मैंने इसलिए किया क्यूंकि आप में इसे बहुत सारे लोग शाओमी का फोन पसंद करते को रियल्मी का क है क्योंका कोई सैमसंग अलग-अलग 200 ब्रैंड के पौन हर किसी को चलाने की आदत होती है तो यहां पर आपको मिल जाती है 6.67 इचिस की 120 हर्स के सारे रिफ्रैस्ट मिल जाती है 395 PPI की साथ और यहां पर क्वाकुम स्नेट ब्रैंट प्रिपल एड का गेमिन पर सैसर है और है और यह फोन की 200 प्राइस की बात कर लेते है कि कौन से प्राइस की बिश्य आएगा यह फोन आपको 32,980 रुपीज का आपको देखने को मिलेगा आपको डिस्रिक्शन में लिंक कर दूंगा अपी दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूं न फोन यह क्वाल कॉम स्नैप ड् फोन है सैमसंग लेक्सी एस 22 5G यह सैमसंग का फोन है एस 22 आपको पता है कि सैमसंग के एस सीरिस के फोन कितने जादा प्राइब होते हैं तो यहां पर आपको एक बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है और दोस्ता इसमें 6.1 इचिस की एमुले डिस्प्ले है 120 हर्ट की रिफ्रे यहां पर 50 Megapixel 12 Megapixel प्लस 10 Megapixel का आपको इसमें कैमरे प्रवाइड किया गया है और साथ में आपको 8K video sport मिले के 24 fps के बीच में 10 Megapixel का front के डिस्प्ले का आपको इसमें मिल जाता है और इसमें दोस्ते बैटरी बहुत कम मिलिया थर 3700 Ampere की इसमें बैटरी प्रवाइड की ग कह सकते हो कि iPhone का भाई है यह Samsung Galaxy S22 तो बात करते हैं इसके प्राइस की यह आपको 66,000 रुपीज का देखने को मिल जाएगा और यहां पर दोस्तों हमारा यह वाला और यह आपको 66,000 रुपीज में देखने को मिल जाएगा description में लिंक प्रवाइड कर दूँगा तो यह वाला जो फोन है यह है Matrola Moto Edge 30 Matrola का जो फोन है Matrola के फोन पता है कि लोग बाइड नहीं करते बहुत कम लोग बाइड करते हैं बट यह वाला जो फोन है यह फोन आपको लेना ही चाहिए वह इसलिए क्योंकि यह गेम के लिए फोन बनाया गया है 6.7 इसकी इसमें OLED स्क्रीन हमें प्रवाइड की गई है और साथ में 144 Hz की रिफ्रेश्टेट के साथ वैसे दोस्टो इसकी जो डिस्प्ले बिलियंस ओफ कलर्स के साथ इसमें आपको कलर्स मिल जाते हैं और साथ मिलती है इसकी बैक के लुक में आपको एक DSLR कैमरा मिल जाता है 50 Megapixel 50 Megapixel प्लस 2 Megapixel का दोस्तों आपको कैमरा मिल जाएगा 24 fps के भीछ वीडियो बना सकते हैं वह भी 8K में और साथ में आपको और साथ में आपको 60 Megapixel का फ्रंट का कैमरा देखने को मिल जाता है गेमी के लिए प्रोसेसर Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 का इसमें प्राइड किये गया है और साथ में हमें 4800 Ampere की इसमें बैटरी है और 68 Watt की फास्ट चार्जिंग के स्पोर्ट इसमें प्राइड की गयी है वैसे दोस्तो इसमें पावरफुल गेमी प्रोसेसर है सब कुछ बैस्ट है बट आपको एक चीज़ बताऊंगा कि अगर आपने 8 Gen 1 वाला फोन बाई करना है तो उसके लिए आपको दोस्तो मेन किस चीज़ के लिए आप लुग बाई कर रहे हो यह आप दिमाग के बेशन सो सबसे ज़्यादा बेस्ट तो आज की वीडियो के वीचे आपको दोस्तों पता चला हुआ है कि कौन से फोर है स्नाप ड्रेंट रिपलेट वाले कौन से है और 8 Gen 1 वाले कौन से आपको मिलते हैं तो फोन के वीच में प्रफॉमेस वगरा बहुत ही ज़्यादा अची मिलती है तो सब आपको मीस कि आप किस के लिए फोन भाई करना चाहते हो और आपका दोस्तों में क्या चीज़े एक्सपेक्ट कर रहे हो कि फोन के बिच में यह चीज मैने यूज करनी है तो यह चीज मुझे मिलनी चाहिए तो आज की वीडियो बस इतना ही तो दस्तों मिलता हूँ अब नेक्स्ट वीडियो को बीचे हैं तब तक के लिए बाई बाई एंड गुडबाई एंड जाहिन वंदे मात्राम